हेलो माइडियो फ्रेंड तोड़े वी आर गोइंग तुस्टाइड लेस्टन शिक्स करन मेड़ा ग्राइड़ पार्ट वन बुक वरक ओके तिक तक क्रेक्ट ओफ्सन हमने जो क्रेक्ट ओफ्सन है उस पर टिक करने वियर डिट करन सीट करन कहां बैठा इन इस रूम करन अपन मिस किसके फ्रेंड मिस दोस्त अंकल विजे किसके दोस्त हैं अंकल विजे करन के फादर के दोस्त हैं करन फादर ओन विच डे किस दिन करन कोल्ड और हिज फ्रेंड करन ने अपने दोस्तों को बुलाया संडे को वियर डिट करन प्लान टू में ग्राइड करन ने किस दिन ग सब्करांशों को बनाने की अपने घरेज यूज़ किया हैं अपने कमरी अंड आपने कमरे में बैठा था यह अपने रूम पने यह बिकित। करण हैब ल rubbing वनी संड Do술 में Dragcin 강 dictane w》 ल फ्र करन बैज째 अपना चाम है अपना डिजान बनाने का काम हैक्पिच नहीं उनस histे हॉपट यूज आना काम किया था करण वाज चुज इस पेंठ चारी यूज एक लिए को पहने अपने का यूज़?" नहीं करन इसके लिए Pencil or Eraser का यूज किया था इसलिए यहाँ फोल्स आएगा करन वाश ओर डैन्ट ग्राइडर डूड फ्लाइं करन को पक्कावी स्वास्ता ग्राइडर उड़ेगा यह करन को बिल्कुल पक्कावी स्वास्ता कि यह ग्राइडर उड़ेगा आगे हमारे very short question answer है ओके तो यहां देखिए Where did Karan sit? Karan कहां बैटा है? In his room, अपने कमरे में What, what means, what things Karan was using While drawing off and on Karan अपने drawing को off and on करने के लिए किन चीजों का यूज कर रहा है? His pencil and eraser अपनी pencil and eraser का Who designed did Karan में? Karan ने कौन सा design बनाया है? Grider का When did Karan start his design? Karan ने अपना design किस तन स्टार्ट क्या था? Since his summer holidays began जिस दिन summer holidays स्टार्ट हुई थी उस दिन Karan ने अपना design बनाना सुरूप किया था Who was uncle Vijay? Uncle Vijay कौन थे? A friend of Karan's friend जो Karan के पादर के दोस्त थे वो uncle Vijay थे आगे देखिए Make sentences using the flowing words हमने इन words का यूज करते वे sentence बनाने है A complice His task has been a complice जो उसका काम है वो बहुत ही कुसल हो चुका है Enough I have enough money मेरे पास काफी money है Concentration This job Needs a lot of concentration Frank Frank तक्ता He is set on the wooden frank of a grader वह उलकडी के तक्ते पर Grider में बैठा है Now change the flowing sentences into interrogative form Interrogative form में हमें वरब को आगे रखना होता है तो यहां देखिए Helping वरब है Rani is shorter than Ram यहां पर helping वरब है हम helping वरब Each को आगे करेंगे Is Rani shorter than Ram And ending में question mark The rat is in the room Each हमारा आगे आएगा Is the rat in the room Ending में question mark Gita is rich ready Each Gita are rich ready क्या Gita amir ready है Question mark Penguins live in snow अब यहां पर हमारा simple present tense है और Penguins हमारा plural है जब plural होता है हमें do या dutch का यूज़ करना होता है Penguins plural है तो इसके लिए हमें do का यूज़ करना होगा तो do Penguins live in snow Ending में question mark Ostrich is the largest bird Is ostrich the largest bird Question mark Ravi is a good chest prayer Is Ravi a good chest prayer Okay के का जएब के एूएफिट स्थे एूब की का जएब की आएब की का जएब की